बिगडी अर्थ विवस्था को पट्री पर लाने के लिए मूदी सरकार चार बूस्टर दे चुकी है लेकिन उसका कोई भी डोस काम नहीं आ रहा है क्योंकि बार-बार रिपोर्ट से ऐसी सामने आ रही है जो देश की चिंता बढ़ाने वाली है जी हाँ, आईमेफ और मूटीस की बाद अब सेंट राष्ट ने भी अपनी एक रिपोर्ट में हैरान करने वाले आंकड़े ज़ारी किये हैं देश आर्थिक मंदी की मार जेल रहा है, हर तरफ हाहाकार मचा है ऐसे में इंतजार है एक खुशखबरी का, जो ये कहे कि अब खत्म हुए महगाई की मार अब देश नहीं होगा मंदी से बेहार, लेकिन ऐसी कोई खुशखबरी नहीं आ रही है बलकि रिपोर्ट से ऐसी सामने आ रही है, जो देश की चिंता बढ़ा रही है जी हां, सहित राष्ट की एक रिपोर्ट सामने आई है, जिससे आम जनता की साथ मोधी सरकार की मुश्किले बढ़ने वाली है UN ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट UNCTAD यानी Trade and Development Report 2019 में कहा है और उद्योग जगत को राहत के ऐलान की बाद कुछ दिन स्टॉक मार्केट में रिकॉर्ड उच्छाल दिखा लगा कि अर्थविवस्था में सुधार की संभाब ना बढ़ रही है, लेकिन अब ये गलत साबित होता दिख रहा है संभ्तराश ने अपनी तासा रिपोर्ट में दावा किया है कि अंतराश्टी अर्थविवस्था की रफ्तार 2018 की 3% से खट कर 2019 में 2.3% रह जाएगी रिपोर्ट के मुताबिक 2020 में अंतराश्टी अर्थविवस्था में मंदी का खत्रा बढ़ता जा रहा है कई उबर्थी अर्थविवस्था में मंदी में फस चुकी है जर्मनी और युनाइटेट किंग्डम भी आर्थिक मंदी के खरीब है साफ है कि मंदी का असर सबसे जादा भारत के निर्यात पर पड़ेगा मतलब खत्रा बढ़ा है और अंतराष्टी अर्थविवस्था में मंदी से भारत अचूता नहीं रहेगा ये रिपोर्ट भारत की परिशानी बढ़ाने वाली है ऐसे में अब मूदी सरकार की बहानों से काम नहीं चलेगा सरकार को कोई ना कोई कदम तो जरूर उठाना होगा डीवी लाइफ की रिपोर्ट